Good morning, welcome to One Day Exam Target. आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel one day exam target पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है, मॉर्निंग 10 बजे इस टाइम पर करंट अफेयर की क्लास चल रही है। तो 10 बजे वाली करंट अफेयर की क्लास आपकी स्टार्ट हो चुकी है। आप लोग जल्दी से क्लास को ज्वाइन कीजिए और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहिएगा और आप इसकी पीडीएफ टेलीग्राम चैनल यानी कि One Day Exam Target के टेलीग्राम चैनल से प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम के लिंक भी हम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे और साथ ही साथ आपको बता दें कि टेलीग्राम एप्लीकेशन पर One Day Exam Target without space अगर सर्च बार में आप डालेंगे तो आपको ये लोगो देखने को मिल जाएगा One Day Exam Target का। इस लोगो पर क्लिक करेंगे तो चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा और पीडीएफ आपको करंट अफेयर की मिल जाएगी। और यहाँ पर चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। बिना किसी देरी के सभी स्टूडेंट वीडियो को करेंगे लाइक, फटाफट से अपने दोस्तों में लिंक को शेयर करेंगे जिससे कि सभी तक ये वीडियो पहुँच सके। क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दिवस से रिलेटेड क्वेश्चन से क्लास को करते हैं स्टार्ट। हाल ही में राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया गया? विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन ए 24 दिसंबर को। तो देश भर में राष्ट्रीय पूछा जा रहा है तो अपने ही देश में होगा। तो देश भर में हर साल 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस, नेशनल कंज्यूमर राइट्स डे लिख देते हैं, नेशनल कंज्यूमर राइट्स डे 2020। तो ये कब मनाया गया? 24 दिसंबर को। आज ही के दिन 1986 में, आज ही के दिन 1986 में राष्ट्रपति द्वारा उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 को मंजूरी दी गई थी, जिसके बाद ये लागू हुआ था। और इस अधिनियम का उद्देश्य क्या है? उपभोक्ताओं को विभिन्न प्रकार के शोषण जैसे कि खराब सामान, खराब सामान, सेवाओं में कमी और अनुचित व्यापार तरीकों के खिलाफ प्रभावी सुरक्षा प्रदान करना है। आपको यहाँ पर थोड़ा सा और बता देते हैं राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस के बारे में। अभी मैंने आपको बताया ये दिन लोगों को उपभोक्ता अधिकारों के अभियान के महत्व और प्रत्येक उपभोक्ता को उनके अधिकारों और जिम्मेदारियों के बारे में अधिक जागरूक बनाने का अवसर प्रदान करता है। और आपने सुना होगा जागो ग्राहक जागो, जिसका मतलब होता है कि जागरूक उपभोक्ता बने। तो ये उपभोक्ता मामलों के विभाग के द्वारा शुरू किया गया एक उपभोक्ता जागरूकता कार्यक्रम है। और आप सभी जाने इसके अंतर्गत सरकार ने चैनलों का उपयोग करके, अभी देखिए जैसे एड वगैरह दे करके भी सभी को जागरूक किया जाता है। हॉल मार्क देख करके खरीदें, ऐसा खरीदें वैसे खरीदें, जागो ग्राहक जागो, ऐसा एड में आता है ना, फिर यही है। और एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर आपको जानना चाहिए, उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री कौन है? पीयूष गोयल है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी के लिए क्वेश्चन है, हाल ही में अंडमान और निकोबार के नए डीजीपी कौन बनाए गए हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है option A Satyendra Garg. Satyendra Garg option A सही हो जाता है। तो ये वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी हैं सत्येंद्र गर्ग। इन्होंने अंडमान और निकोबार के डीजीपी का पदभार ग्रहण किया है और ये हैं उन्नीस सौ सत्तासी, 1987 बैच के आईपीएस अधिकारी। तो इनको केंद्रीय गृह मंत्रालय में संयुक्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया था। उन्हें उनके कैडर में भेजे जाने से पहले वे संयुक्त सचिव के रूप में गृह मंत्रालय में नॉर्थ ईस्ट डिवीजन में भी कार्यरत थे। और आपको यहाँ पर बता देते हैं कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के जो उपराज्यपाल हैं कौन है? ये डी के जोशी हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलेंगे हम। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, और यहीं पर आपको एक चीज और भी बता देते हैं कि पुदुचेरी का पुलिस प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो रणबीर सिंह कृष्णा को, रणबीर सिंह कृष्णा को पुदुचेरी का पुलिस प्रमुख नियुक्त किया गया है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, ये इंपॉर्टेंट था नियुक्ति से रिलेटेड। अगला हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने सुरक्षा बलों के साथ बड़ौदा मिलिट्री सैलरी पैकेज समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शन यहाँ पर हमारा कौन सा सही होगा? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है option D, bank of Baroda. तो बैंक ऑफ बड़ौदा बीओबी ने भारतीय नौसेना, भारतीय नौसेना और भारतीय तटरक्षक बल के साथ एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग एमओयू समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है, जिसके तहत बैंक खाता धारकों को सुविधाओं के साथ-साथ अनुकूलित सेवाएं भी प्रदान करेगा। बैंक ने Baroda, Baroda military salary package के माध्यम से, यहाँ पर मैंने लिखा भी है बड़ौदा मिलिट्री सैलरी पैकेज लिख देते हैं, बड़ौदा मिलिट्री सैलरी पैकेज, ठीक है, P A C K A G E. English में भी अगर कभी आ जाता है तो आप ये स्पेलिंग पर पूरा फोकस किया करिए। हमारे लिखने का मतलब होता है कि आप ये सारी चीज़ें देखते रहिए, कभी आपके उसमें इंग्लिश में आ जाता है ऑप्शन में कि कौन सा शुद्ध अशुद्ध, तो आप लोग सही कर सकें। ठीक है, तो ये इसके माध्यम से विशेष रूप से जो कुछ सेवाएँ हैं वो देगी बैंक। अब यहाँ पर इसके बारे में कुछ आपको बता देते हैं। ये जो बैंक है bank of Baroda, bank of Baroda का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? पहली बात तो ये जानिए भारत में, देश भारत है, तो भारत के किस राज्य में? गुजरात। गुजरात में भी कहाँ पर है? बड़ोदरा में। ठीक है, बैंक ऑफ बड़ौदा के अध्यक्ष कौन है? हसमुख, हसमुख अधिया। बैंक ऑफ बड़ौदा के एमडी और सीईओ कौन है? संजीव चड्ढा, संजीव चड्ढा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी के लिए, क्वेश्चन है, नेताजी की 125वीं जयंती के अवसर पर गठित समिति की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाएगी? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ए, अमित शाह के द्वारा। तो केंद्र सरकार ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में एक उच्च स्तरीय समिति, हाई लेवल कमेटी का गठन करने का निर्णय लिया है। और इस उच्च स्तरीय समिति की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाएगी? केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा की जाएगी। और आपको बता दें, ये समिति भारत के स्वतंत्रता संग्राम में नेताजी द्वारा दिए गए योगदान के लिए श्रद्धांजलि देने और आभार प्रकट करने के लिए 23 जनवरी 23 जनवरी 2021 से शुरू होने वाले एक साल के स्मरण उत्सव की गतिविधियों पर यह फैसला लेगी। ठीक है, तो उच्च स्तरीय संस्मरण समिति के जो सदस्य होंगे उसमें कुछ विशेषज्ञ होंगे, इतिहासकार होंगे, लेखक होंगे, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के पारिवारिक सदस्य होंगे, उनके साथ साथ आज़ाद हिंद फौज से जुड़े कुछ प्रतिष्ठित व्यक्ति भी उसमें शामिल होंगे। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी के लिए, हाल ही में बंगाल का पहला तेल और गैस रिजर्व राष्ट्र को किसके द्वारा समर्पित किया गया? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन डी, धर्मेंद्र प्रधान। तो केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हैं ये धर्मेंद्र प्रधान। इन्होंने पश्चिम बंगाल के पहले तेल और गैस रिजर्व बंगाल बेसिन को राष्ट्र को समर्पित किया है। ठीक है, बंगाल बेसिन की खोज और स्वामित्व oil and natural gas corporation O N G C के पास है। आपको यहाँ पर बता दें, तेल और प्राकृतिक गैस निगम जो ओ एन जी सी है, अभी जैसे मैंने अभी जिक्र किया था oil and natural gas corporation, इसने 20 दिसंबर 2020 को राज्य के 24 परगना जिले से बंगाल बेसिन से कच्चे तेल का उत्पादन शुरू कर दिया है। बात आ जाती है पश्चिम बंगाल की, तो मुख्यमंत्री कौन है? ममता बनर्जी है। राज्यपाल कौन है? जगदीप धनखड़ है। अगले क्वेश्चन पर हम आएंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी के लिए, हाल ही में यूएन वीमेन ने किस राज्य सरकार के साथ मिलकर के भारत के पहले जेंडर डेटा हब के लिए समझौता किया? ऑप्शन यहाँ पर हमारा कौन सा सही हो जाता है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन सी, केरल सरकार ने। संयुक्त राष्ट्र महिला और केरल सरकार ने भारत के पहले जेंडर डेटा हब की स्थापना के लिए आपस में हाथ मिलाया है। केरल के मुख्यमंत्री कौन है? पिनाराई विजयन है। कौन है? पिना पिनाराई विजयन। तो इनकी उपस्थिति में इस संबंध में एक समझौता ज्ञापन एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए। अब फिर इसके बाद इसमें आपस में एक दूसरे का हाथ मतलब आगे हाथ मिला करके आगे काम किया जाएगा। समझौते का मतलब यही होता है कि दोनों मिलकर के उस काम को अंजाम देंगे।
और ये जेंडर डाटा हब के बारे में आपको बता देते हैं। जेंडर हब नवंबर 2015 में, नवंबर 2015 में जेंडर इक्वालिटी पर आयोजित इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस के माध्यम से एक लक्ष्य निर्धारित किया गया था, ये उसी पर आधारित है। और अधिक सटीक आंकड़ों को एकत्र करने, विश्लेषण और उपयोग करने और केंद्र में महिला अधिकारों के लिए नीति निर्माण के तरीकों को ये बताता है, सूचित करता है। इससे एक लैंगिक समानता और महिला सशक्तिकरण के लिए मतलब अच्छा चांस मिलता है, अच्छे तरीके से इसमें आगे बढ़ा जाता है, यही सारी चीज़ें हैं। और केरल के मुख्यमंत्री कौन है? पिनाराई विजयन, अभी मैंने बताया। राज्यपाल कौन है? आरिफ मोहम्मद खान है। हमारा अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए है, रिलेटेड हमारा अगला ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में एसोचैम के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ऑप्शन बी सही हो जाता है, विनीत अग्रवाल। विनीत अग्रवाल को एसोचैम, इसका फुल फॉर्म है associated chambers of commerce and industry of India के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार दिया गया। विनीत अग्रवाल ने हीरानंदानी ग्रुप ऑफ कंपनीज के सह संस्थापक और एमडी निरंजन हीरानंदानी की जगह ली है। ठीक है, और आपको बता दें इसके अतिरिक्त रिन्यू पावर के अध्यक्ष, रिन्यू रिन्यू पावर के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक सुमित सिन्हा एसोचैम के वरिष्ठ उपाध्यक्ष चुने गए हैं। ये भी मैंने यहाँ पर नियुक्ति में ये भी बता दिया कि जो वरिष्ठ उपाध्यक्ष बने हैं सुमित, सुमंत सिन्हा बने हैं। सुमंत सिन्हा ये रिन्यू पावर के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक हैं। अब एसोचैम की स्थापना कब हुई ये भी जान लीजिए, 1920 में हुई थी। और एसोचैम का मुख्यालय कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में है। कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी के लिए, हाल ही में विश्व बैंक ने भारत में राजमार्गों को विकसित करने के लिए कितने मिलियन डॉलर की परियोजना पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शन कितना सही हो जाता है आपका, कौन सा ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है डी, 500 मिलियन डॉलर। भारत सरकार और विश्व बैंक ने राजस्थान, ध्यान दीजिएगा, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश राज्यों में सुरक्षित और ग्रीन राष्ट्रीय राजमार्ग कॉरिडोर के निर्माण के लिए 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर की परियोजना पर हस्ताक्षर किया। भारत में राजमार्गों राजमार्गों की बात यहाँ पर कंप्लीट नहीं हो जाती जब तक इसके साथ साथ यहाँ पर राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश का नाम नहीं जुड़ता है। तो ध्यान दीजिएगा, चार राज्य, ठीक। तो इसके निर्माण के लिए 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर की परियोजना पर हस्ताक्षर किए और यह परियोजना सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की सुरक्षा और हरित प्रौद्योगिकी को मुख्यधारा में लाने की क्षमता भी ये बढ़ाएगी। ठीक है, चलिए, अब यहाँ पर आपको बता देते हैं कि जो ग्रीन नेशनल हाईवे कॉरिडोर परियोजना है, ये इसमें राजमार्गों के निर्माण और रख रखाव में मदद मिलेगी। यहाँ पर अब बात कर लेंगे विश्व बैंक की। तो विश्व बैंक की स्थापना कब हुई? 1944 में 1944 में। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? संयुक्त राज्य अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी में है। विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन है? डेविड मलपास हैं। डेविड मलपास हैं, ठीक है। और यहाँ पर बात करेंगे केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है? नितिन जयराम गडकरी हैं। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस प्रख्यात मलयालम कवयित्री का निधन हो गया? विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन बी सही हो जाता है सुगत कुमारी का। ये प्रसिद्ध कवित्री और कार्यकर्ता हैं सुगत कुमारी का। इन अभी हाल ही में कोविड की वजह से निधन हो गया। ये 1970 के दशक में एक प्रचारक थी, एक मूवमेंट था, सेव साइलेंट वैली मूवमेंट। आपको यहाँ पर लिख कर बता, बता देते हैं, सेव साइलेंट वैली मूवमेंट। तो इसकी सबसे सक्रिय प्रचारकों में से एक थी और इन्होंने कविता एक लिखी थी, कविता जिसका नाम है मरा तीनू स्तुति, एक पेड़ के लिए भजन इन्होंने लिखा था, जिसे साइलेंट वैली को बचाने के लिए हर दूसरे विरोध में सुनाया गया था। सुगत कुमारी को साल 2006 में भारत के चौथे सबसे बड़े नागरिक पुरस्कार जिसका नाम है पद्मश्री, तो इससे सम्मानित किया गया। तो फ्रेंड्स इसी के साथ ही यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, ये ऑप्शन बी सही होगा, ठीक है। फ्रेंड्स इसी के साथ ही आज की करंट अफेयर की क्लास कंप्लीट हो जाती है और इसकी पीडीएफ आप लोग 1DayexamTarget के टेलीग्राम चैनल से प्राप्त कर सकते हैं और आपका यहाँ पर एक न्यू चैनल है जिसे आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, यहाँ पर हमें मिलेंगे आपको। और चलिए करेंगे सभी क्वेश्चन का एक बार जल्दी से सुपरफास्ट रिवीजन। क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया गया? ऑप्शन ए 24 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंडमान और निकोबार के नए डीजीपी बने हैं? Option A Satyendra Garg. Question है, हाल ही में किस बैंक ने सुरक्षा बलों के साथ बड़ौदा मिलिट्री सैलरी पैकेज समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शन यहाँ पर हमारा डी सही हो जाता है, बैंक ऑफ बड़ौदा। अगला क्वेश्चन है, नेताजी की 125वीं जयंती के अवसर पर गठित समिति की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाएगी? ऑप्शन ए सही हो जाता है, केंद्रीय मंत्री हैं अमित शाह। क्वेश्चन है, हाल ही में बंगाल का पहला तेल और गैस रिजर्व राष्ट्र को किसके द्वारा समर्पित किया गया? ऑप्शन डी सही हो जाता है, धर्मेंद्र प्रधान। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूएन वीमेन ने किस राज्य सरकार के साथ मिलकर के भारत के पहले जेंडर डेटा हब के लिए समझौता किया? ऑप्शन सी सही हो जाता है, केरल सरकार ने।
अगला हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में एसोचैम के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ऑप्शन सही हो जाता है बी विनीत अग्रवाल और वरिष्ठ उपाध्यक्ष सुमंत सिन्हा बनाए गए हैं। अगला है, हाल ही में विश्व बैंक ने भारत में राजमार्गों को विकसित करने के लिए कितने मिलियन डॉलर की परियोजना पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शन डी सही हो जाता है 500। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस प्रख्यात मलयालम कवयित्री का निधन हो गया? तो विकल्प यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, सुगत कुमारी। ठीक है, तो फ्रेंड्स इसी के साथ ही आज की करंट अफेयर की क्लास साथ साथ में इसका सुपरफास्ट रिवीजन भी हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। चलते हैं कल के क्वेश्चन की तरफ, कल के क्वेश्चन का सुपरफास्ट रिवीजन करेंगे। क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के नेताओं की वर्चुअल समिट 2020 का आयोजन हुआ? तो विकल्प डी सही हो जाता है यहाँ पर, वियतनाम, ऑप्शन डी। अगला है, हाल ही में पीएम मोदी ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में सेहत स्वास्थ्य बीमा योजना का शुभारंभ किया? ऑप्शन सी सही हो जाता है, जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट है, हाल ही में एडीबी के द्वारा किस राज्य को 2100 करोड़ रुपए का ऋण देने को मंजूरी दी गई? विकल्प यहाँ पर हमारा डी सही हो जाता है, त्रिपुरा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए है, हाल ही में राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया गया? राष्ट्रीय किसान दिवस, विकल्प यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, तेईस दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने एमएनसी, एमएनसी कंपनियों के लिए infinite India online portal launch किया? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है option C ICICI bank. Question है, हाल ही में एनसीएईआर ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी में कितने परसेंट की गिरावट का अनुमान जताया? विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन ए 7.3 परसेंट। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है, हाल ही में डोनाल्ड ट्रंप ने पीएम मोदी को अमेरिका के किस सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया? ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, लीजन ऑफ मेरिट। क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा जी आर I H A शिखर सम्मेलन संपन्न हुआ? ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाता है, बारहवां। और इस शिखर सम्मेलन का विषय था रिजुविनेटिंग रेजिलेंट हैबिटेट्स था, और इस काउंसिल के बारे में भी मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पर कल का करंट अफेयर उसका भी सुपर फास्ट रिवीजन हम लोगों ने देख लिया। चलते हैं हम आज के सवाल की तरफ, क्वेश्चन ऑफ the day, जिससे आपको नीचे कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करना है और इससे मुझे ये पता चलता है कि आप लोगों ने क्लास अच्छे तरीके से अटेंड की है कि नहीं, अच्छे तरीके से पढ़ाई की है कि नहीं। ठीक है, हमारा आज का सवाल है, हाल ही में अंडमान और निकोबार के नए डीजीपी कौन बने हैं? विकल्प आप सभी के सामने, आप लोग जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके डिटेल में रिप्लाई करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आज की करंट अफेयर की क्लास कंप्लीट हो जाती है और पाँच बजे की क्लास आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है, सुपर डुपर इंपॉर्टेंट क्लास है और इस क्लास का आप लोग बेसब्री से इंतज़ार करें, मुझे पता है। तो इस क्लास को बिल्कुल भी ना मिस कीजिएगा, आप सभी से रिक्वेस्ट है, मेरे कहने पर ज़रूर आज पाँच बजे की क्लास को ज्वाइन कीजिएगा। और मिलते हैं फिर इसी के साथ ही पाँच बजे की एकदम से धमाकेदार इंटरेस्टिंग क्लास में। और जाते जाते सभी लोग वीडियो को लाइक और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और पाँच बजे की क्लास में आप लोग कम से कम पाँच सौ का टारगेट तो आप ज़रूर पूरा कर दीजिए, ठीक है। और ये ज़िम्मेदारी आप सभी को सौंपते हैं, तो फटाफट से वीडियो को शेयर कर, करते रहिए और सभी में ये मतलब ये जानकारी फैला दीजिए और क्लास को ज्वाइन कीजिए, ठीक है। इसी के साथ ही मिलते हैं फिर पाँच बजे की क्लास में। तब तक के लिए good bye and take care. Thank you so much, love you all, bye and take care. जय हिंद।